जब पशुओं को मिलेगा प्यार और मिल्को मोर पशु आहार तो दूध बढ़ेगा, मुनाफा बढ़ेगा।
मिल्को मोर पशु आहार।
आम बजट 2024 का ऐलान हो चुका है। जहां तक बात नौकरी पेशे की है तो जितने भी नौकरी पेशे वाले हैं उनकी पैनी नज़र होती है पर्सनल Income Tax पर कि जो Income Tax है उसके स्लैब रेट में कुछ चेंजेस हुए हैं या नहीं। अगर चेंजेस हुए भी हैं तो उन्हें इसका कितना फ़ायदा होगा। तो बजट आ गया है तो इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ है चार्टर्ड अकाउंटेंट मुकेश जैन जी। सर, आपका दैनिक जागरण में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you sir.
सबसे ज़्यादा जो नौकरी पेशा लोग होते हैं वो हमेशा यही देखते हैं कि जब बजट आता है तो उनके जो Income Tax में उन्हें कहीं राहत मिली है या नहीं। तो मैं आपसे समझना चाहूँगा कि इस बजट में क्या जो नौकरी पेशा लोग हैं उन्हें कहीं राहत मिली है?
देखिए, इस बजट में दो चेंजेस आए हैं। एक तो स्लैब को लेके चेंजेस आए हैं और एक स्टैंडर्ड डिडक्शन को आया है। तो पहले मैं स्लैब में क्या चेंजेस आए हैं आपको वो बता देता हूँ।
हम्म।
पहले पांच स्लैब हुआ करते थे। एक तो अप टू थ्री लैक्स नील था tax, तीन से छः लाख का एक स्लैब था, एक छः से नौ लाख का स्लैब था, एक नौ से बारह लाख का स्लैब था, एक बारह से पंद्रह का था और पंद्रह से ऊपर था। अभी स्लैब को इन्होंने और चेंज कर दिया है। अब तीन लाख से जो स्लैब हो गया है, तीन से सात लाख का स्लैब हो गया है, सात से दस हो गया है, दस से बारह लाख का स्लैब हो गया है।
हम्म। ओके।
तो ये अगर आप देखेंगे तो बारह लाख तक का जो स्लैब है यहीं तक चेंज है। बारह से पंद्रह सेम है, पंद्रह एंड अबव भी सेम है। तो और दो, जो सेकंड चेंज आया वो स्टैंडर्ड डिडक्शन में चेंज आया। स्टैंडर्ड डिडक्शन जो पचास हज़ार रुपये मिलती थी वो इन्होंने बढ़ा के पचहत्तर हज़ार कर दिया। अब हम बात करेंगे old regime versus new regime की।
बिल्कुल।
तो ओल्ड रिजीम में कोई चेंज नहीं है, क्योंकि अगर हम इंटेंशन देखें शुरू से गवर्नमेंट की तो गवर्नमेंट ओल्ड रिजीम को डिसकंटिन्यू करना चाहती है। तो इसलिए ओल्ड रिजीम में स्टैंडर्ड डिडक्शन से रिलेटेड उन्होंने कुछ भी नहीं कहा। Finance minister थे, उन्होंने अपने भाषण में ये बोला कि जो ओल्ड न्यू रिजीम में स्टैंडर्ड डिडक्शन को पचास हज़ार से बढ़ाकर पिचहत्तर हज़ार किया जाता है, यानी कि जो भी न्यू रिजीम को ऑप्ट कर रहा है उसके लिए बेनिफिट है। अब आ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि कितना बेनिफिट हमें मिल सकता है।
हम्म।
तो आ, अगर हम बात करें सैलरीड क्लास की बात आ, बात करें तो हमारा जो तीन लाख तक tax था, तीन लाख में कोई फ़र्क नहीं था। पाँच लाख सात लाख तक भी कोई फ़र्क नहीं है, क्योंकि सात लाख तक न्यू रिजीम में tax फ्री होता था।
बिल्कुल।
सात लाख प्लस पचास हज़ार मिलाएंगे तो सात लाख पचास हज़ार तक कोई भी tax नहीं था। अगर हम अब की बात करें तो सात लाख पिचहत्तर हज़ार तक कोई tax नहीं है, क्योंकि सात लाख रुपए तो एटी सेवन ए की रिबेट को मिला के है कि सात लाख तक कोई tax नहीं है।
अच्छा।
सात लाख से ऊपर plus twenty five seventy five thousand standard deduction को अगर मिला देंगे तो सात लाख पिचहत्तर हज़ार की अगर आपकी इनकम है तो उस पर कोई फ़र्क नहीं है, कोई tax ही नहीं है उसके ऊपर।
अच्छा, मतलब सात लाख पचहत्तर हज़ार तक अगर है तो उस पर tax नहीं है।
हाँ, जो पहले सात लाख पचास हज़ार था उसमें पच्चीस हज़ार रुपये और ऐड कर देंगे तो सात लाख पचहत्तर हज़ार तक कोई tax नहीं है, क्योंकि हम सिर्फ अब न्यू रिजीम की बात करेंगे, ओल्ड रिजीम की बात ही नहीं करेंगे।
जी, समझ रहा हूँ। बिल्कुल। हाँ, हाँ। जी, जी।
अब अगर हम आते हैं कि इनकम अगर आठ लाख रुपए हो जाती है तो आठ लाख रुपए में पहले tax होता था तीस हज़ार रुपये का, जो पहले tax था तीस हज़ार रुपये, अब tax है पच्चीस हज़ार रुपये का।
हम्म।
तो नेट नेट कितना फ़ायदा हुआ?
पाँच हज़ार।
पाँच हज़ार रुपये प्लस जो स्टैंडर्ड डिडक्शन की सेविंग है उसका पच्चीस सौ रुपये मान लेंगे तो टोटल हो गया साढ़े सात हज़ार रुपये।
हम्म। साढ़े सात हज़ार रुपया फ़ायदा हो जा रहा है।
तो साढ़े सात हज़ार रुपये फ़ायदा हो गया अगर आपकी इनकम आठ लाख रुपये है।
आठ लाख।
इसी तरह से अगर आपकी इनकम साढ़े दस लाख रुपये है, अगर टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, तो आपका जो ये फ़ायदा है साढ़े बारह हज़ार रुपये का हो जाता है।
हाँ। अच्छा, ओके।
इसके बाद अगर हमारी इनकम साढ़े पंद्रह लाख है, पंद्रह लाख पचास हज़ार इनकम है, तो ये फ़ायदा होता है पंद्रह हज़ार का।
हम्म। बिल्कुल।
फोर्थ स्लैब में अगर हम आते हैं तो अगर बीस लाख पचास हज़ार रुपये की इनकम है तो फ़ायदा है सत्रह हज़ार पाँच सौ। अब मैं आपको यहीं रोकूंगा क्योंकि इसके बाद कोई फ़ायदा नहीं होने वाला।
हाँ। अच्छा।
अगर किसी की इनकम बीस लाख पचास हज़ार रुपये से ऊपर है तो उसको सिर्फ और सिर्फ सत्रह हज़ार पाँच सौ का फ़ायदा हो। तो ये नेट नेट ये सेविंग है जो मैंने आपको बताई।
ओके। हम्म। अच्छा, वैसे अगर कोई पर्सन है, सैलरीड पर्सन है, अगर ओल्ड रिज्यूमे रिज्यूम से और नए रिज्यूम से कंपेयर करे और उसे चूज़ करना हो, तो आप किसे सलाह देंगे, मतलब कौन सा ज़्यादा बेहतर होगा?
सर देखिए, मैं रूटीन लाइफ में because I am a chartered accountant, मैं रिटर्न भी फाइल करता हूँ।
hmm. बिल्कुल।
जब मैं रिटर्न फाइल करता हूँ तो मैंने अभी तक अगर हंड्रेड टू हंड्रेड रिटर्न्स फाइल की हैं तो उसमें से अगर देखा जाए तो मुश्किल से बीस या तीस रिटर्न्स थी जो मैंने ओल्ड रिजीम में फाइल की हैं। इसका मतलब कि इस बजट से पहले भी न्यू रिजीम में ही फ़ायदा था।
अच्छा।
सिर्फ किसी के में एचआरए या हाउसिंग लोन की डिडक्शन है, उसमें थोड़ा बहुत दस पंद्रह हज़ार रुपये का फ़ायदा ओल्ड रिजीम में होता है, अदरवाइज ऑलरेडी फ़ायदा न्यू रिजीम में था।
हम्म। अच्छा, मतलब अभी जो न्यू रिज्यूम है उसमें ज़्यादा बेहतर है, और अब तो ये डिडक्शन में भी बढ़ोतरी हो गई तो और ज़्यादा फ़ायदा है।
उसी, उसी में ज़्यादा और ज़्यादा फ़ायदा हो
अच्छा, अगर ओवरऑल देखें आप, जब भी कोई भी होता है, जब हमें बजट आने वाला तो हर किसी को इंतज़ार होता है कि मेरे लिए क्या, मेरे लिए क्या। तो मैं आपसे यही समझना चाहूँगा कि जो राहत मिली है इतना इनफ था या लोगों के डिमांड और ज़्यादा थे, मतलब कुछ और बेहतर हो सकता था, स्पेशली टैक्सेशन को ही लेके मैं बात।
जाए। देखिए, टैक्सेशन को लेके तो शुरू से एक्सपेक्टेशंस बहुत रही हैं, क्योंकि जब भी लेने की बात आती है तो हर एक का मन होता है, हर एक की इच्छा होती है कि मेरे को ज़्यादा से ज़्यादा मिल जाए।
बिल्कुल।
क्योंकि अगर हम बात करें प्री बजट में, तो प्री बजट में भी यही डिस्कशंस हो रहे थे कि कोई कह रहा था कि फर्स्ट जो स्लैब है तीन लाख का, उसको बढ़ा के चार लाख या पाँच लाख कर दिया जाएगा।
हम्म।
लोगों की ऐसी एक्सपेक्टेशंस भी थी। ओल्ड रिजीम में जो एटीसी की डिडक्शन है वो डेढ़ लाख से बढ़ाकर उसको दो लाख कर दिया जाएगा, या और बहुत सारी डिडक्शंस हैं, आपकी एटीडी मेडिकल इंश्योरेंस को भी बढ़ा दिया जाएगा।
हम्म।
बट क्योंकि अगर हम ओवरऑल सिनेरियो को देखें, या आपने कल का अगर इकोनॉमिक सर्वे देखा होगा, इकोनॉमिक सर्वे में पिक्चर ऑलमोस्ट क्लियर हो गई थी कि क्या होने वाला है, क्योंकि उसके अंदर जो हो रहा था वो भी बताया गया था और जो विजन था वो भी बताया गया था कि हम क्या करना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अब अगर देसी भाषा में बोले तो तेल तिलों में से निकलता है।
हम्म हम्म।
तो अगर आपको कुछ देना है तो आपको उस साइड से रिसीट भी बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि आप कहते हो कि मुझे जीडीपी की परसेंटेज को जी बढ़ाना है, मुझे डेफ, फिस्कल डेफिसिट को कम करना है, मुझे अपनी इकोनॉमी को फाइव ट्रिलियन डॉलर तक लेके जाना है।
बिल्कुल। हम्म।
तो क्योंकि हम यहीं से जो कमाते हैं, जो मेरी रिसीट्स हैं, या तो मेरी रिसीट्स बढ़ेंगी तो मैं इधर से अपनी रिबेट या डिडक्शंस को कम करूँगा, बट ऐसा हो नहीं रहा था।
हम्म।
तो इसलिए बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं थी कुछ भी मिलने की। लेकिन अगर देखा जाए तो बहुत सारे सेक्टर्स में इन्होंने दिया, जो घोषणाएं करी हैं अगले पाँच साल में, जैसे एमएसएमई सेक्टर में सौ सौ करोड़ तक का लोन एमएसएमई सेक्टर को बिना किसी कोलेटरल सिक्योरिटी के on the basis of credit guarantee by central government, ये एक बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
इससे जॉब क्रिएशन होगा। या ईपीएफओ में जो एडिशनल जो जो भी आप एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेंगे उसका आपको फ़ायदा मिलेगा, उससे भी जॉब बढ़ेगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा।
हम्म। बिल्कुल।
तो अगर डायरेक्ट बेनिफिट देखें तो डायरेक्ट tax में कोई बेनिफिट नहीं हुआ, बट इनडायरेक्टली देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें की हैं जो कि जो विज़न है मोदी जी का उसकी तरफ लेके जाती है।
हम्म। अच्छा, tax के अलावा आपको क्या लग रहा है बाकी चीज़ों में जो ये बजट में आया है वो कैसा रहा है?
देखिए, बाकी चीज़ों में एक सिर्फ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, जो शेयर्स पे जो शॉर्ट टर्म, जो लॉन्ग टर्म पहले दस परसेंट होता था उसको बढ़ा दिया गया।
हाँ। हाँ। अच्छा।
उसको बढ़ाने का मतलब क्या है कि या तो मार्केट डिस्करेज होगी।
हम्म।
अब अगर देखा जाए तो बैंक डिपॉजिट की हम बात करें तो बैंक का कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट बढ़ गया।
हम्म।
कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट क्यों बढ़ गया?
ओके।
क्योंकि जो आम जनता थी, पब्लिक थी, उसने शेयर मार्केट में जो भी गेन्स हो रहे थे, जो परफॉर्मेंस को देखते हुए अपना बैंकों से पैसा विड्रॉ करके वो सारा का सारा पैसा शेयर मार्केट में लगा दिया और शेयर मार्केट बढ़ भी रही है।
हम्म। हम्म।
अब वो पैसा बैंकों में कैसे लाया जाए? तो ये इसी की तरफ एक मूव था कि गवर्नमेंट ने लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन को बढ़ाया कि ताकि कुछ परसेंटेज तो लोग डिस्करेज होंगे कि नहीं पैसे को बैंक में ही रखना है, तो ताकि कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट भी कम रहे, बैंक्स के पास प्रॉपर पैसा रहे, ताकि वो एक अच्छे रेट पे अपने बोरोवर्स को लोन दे पाएँ।
हम्म।
अदरवाइज गवर्नमेंट को क्या होता है कि उसी को दूसरी तरह से घुमा के इंटरेस्ट सबवेंशन देनी पड़ती है। अगेन वो बोझ कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के ऊपर पड़ता है।
बिल्कुल, जैसा कि सर ने बताया, पूरा tax के बारे में एक्सप्लेन किया कि किसमें कितनी राहत मिलेगी इस बजट में। अगर आपकी इनकम 8 लाख है, 12 लाख या 15 लाख, जो भी आपकी इनकम है, उस पर आपकी कितनी सेविंग्स बढ़ेंगी इस बजट की वजह से, जो tax में डिडक्शन किया गया है, कुछ स्लैब्स में चेंजेस किए गए उसकी वजह से सर ने आप तक समझाया। सर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे दैनिक जागरण के दर्शकों को समझाने के लिए।
Thank you,
आप लोग भी देखते रहिए दैनिक जागरण। शुक्रिया।
thank you.